आज हम सीख रहे हैं टैली में Company Delete करना। जो एक्स्ट्रा Company हमने बना लिया था एग्जाम्पल के लिए, उसे हम Delete कैसे करेंगे। तो सबसे पहले हम उस Company को ओपन करेंगे जिसे हमें Delete करना है। उसके लिए हमें जाना होगा Company वाले ऑप्शन में। उसके लिए हम Alter के साथ के प्रेस कर देते हैं और यहाँ से फिर हमें करना है सेलेक्ट Company, है ना। उसके लिए Alter के साथ एफ थ्री आप यहाँ से भी ले सकते हैं, एरो की से हम एंटर कर देंगे, या स्किप करके आप यहाँ से Alter के साथ एफ थ्री कर सकते हैं। और फिर हम यहाँ स्पेसिफाई पाथ में जाएंगे, एंटर करेंगे। यहाँ हम अपना एड्रेस देंगे जो हमारा फोल्डर हम बना कर रखे हैं उसका, यानी हमारा डी ड्राइव में है तो डी कॉलन स्लैश भरत नाम से फोल्डर है, फिर स्लैश और फिर टैली के अंदर हमने वो बनाया है, एंटर कर देंगे। अब हमारा जो दो Company यहाँ बना है, हमने पहले बनाया था भरत, भरत जनरल स्टोर और दूसरा बनाया था भरत जनरल स्टोर वन। हमें जो Company Delete करना हो उस Company को हम अप डाउन एरो से सेलेक्ट कर लिए और फिर हम एंटर कर देंगे। ये देखिए सामने ऊपर जो बोल्ड में है आपका, ये बोल्ड में जो है ये आपका Company अभी सेलेक्ट है। इसके बाद हम फिर करेंगे Alter के साथ के और फिर जाएंगे Alter वाले ऑप्शन में, यहाँ डाउन एरो से एंटर कर देते हैं। हमें जो Company अभी, अ, Delete करना है वो Company हम यहाँ सेलेक्ट कर रहे हैं, एंटर कर देते हैं। अब Delete के लिए हम एक शॉर्टकट की प्रेस करेंगे Alter के साथ डी। तो यदि करना चाहते हैं तो एंटर करें या वाई प्रेस करें, हम एंटर कर देते हैं। आप, आपको फिर से पूछा जा रहा है आर यू श्योर, आपको यदि सच में Delete करना हो आप एंटर कर दीजिए, नहीं Delete करना हो तो इसके बटन प्रेस कर दीजिए। हमें ये Delete करना है, हम एंटर कर देते हैं। तो देखिए आपका वह Company जो है Delete हो गया है। हम देखते हैं जाकर, Alter के साथ के प्रेस करते हैं और फिर हम जाते हैं सेलेक्ट में, यानी यहाँ से सेलेक्ट एंटर। तो आपके यहाँ डी का जो एड्रेस है डी ड्राइव में, वहाँ देखिए एक ही Company का नाम दिखा रहा है, यानी आपका Company Delete हो गया। Okay, thank you.